सो फ्रेंड, आज का जो हमारा फर्स्ट वर्ड है वो है जिद। जिद जो होती है उसको हम English में कहते हैं इंसिस्टेंस। इंसिस्टेंस यानी कि जिद। और इसका एक एग्जाम्पल है हमारे पास, अ, मेरा बच्चा खिलौनों की जिद कर रहा है, तो इसको हम English में बोलेंगे my baby insist on toys. My baby insist on toys. संयोग या फिर इत्तेफाक, इसको हम English में बोलेंगे कोइंसिडेंस। कोइंसिडेंस यानी कि संयोग या फिर इत्तेफाक। और इसके पास हमारे पास एग्जाम्पल है, क्या इत्तेफाक है, तो इसको हम English में बोलेंगे what a coincidence. What a coincidence यानी कि क्या इत्तेफाक है। नेक्स्ट है नाराज़ या फिर खफा। नाराज़ या फिर खफा को हम English में बोलेंगे अनॉयड। अनॉयड यानी कि नाराज़ या फिर खफा। और इसका एग्जाम्पल है मेरे माता-पिता मुझसे नाराज़ है। My parents are annoyed with me. My parents are annoyed with me, मेरे माता-पिता मुझसे नाराज़ हैं। और गलती, गलती को हम English में बोलेंगे मिस्टेक्स। मिस्टेक यानी कि गलती। और इसका जो हमारे पास एग्जाम्पल है वो है यह मेरी गलती है। This is my mistake. This is my mistake, इसका हिंदी मतलब है यह मेरी गलती है। नेक्स्ट भी है मूर्खता या फिर नासमझी, इसको हम English में बोलेंगे स्टूपिडिटी। स्टूपिडिटी यानी कि मूर्खता या फिर नासमझी। और इसका एक एग्जाम्पल है हमारे पास, मेरी नासमझी के कारण ये सब हुआ। All this happened because of my stupidity. All this happened because of my stupidity मतलब मेरी नासमझी के कारण ही ये सब हुआ। और नेक्स्ट वर्ड है हमारा उबाऊ। उबाऊ को हम English में बोलेंगे बोरिंग या फिर टीडियस। टीडियस यानी कि उबाऊ या फिर बोरिंग। और इसका एग्जाम्पल है हमारे पास, ये फिल्म बहुत उबाऊ है, तो इसको हम English में बोलेंगे this movie is so boring. This movie is so boring या फिल्म बहुत उबाऊ है। और अनुभव या फिर तजुर्बा, अनुभव या फिर तजुर्बा, इसको हम English में बोलेंगे एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव या फिर तजुर्बा। इसका एग्जाम्पल है मुझे बैंक में काम करने का अनुभव है। I have experience working in bank. I have experience working in bank मतलब मुझे बैंक में काम करने का अनुभव है। और बोझ, बोझ इसको हम English में कहेंगे बर्डन। बर्डन यानी कि बोझ। और इसका जो हमारे पास एग्जाम्पल है वो कुछ ऐसा है, उसके ऊपर कर्ज का बोझ है। He has a डेप्ट burden. He has a डेप्ट burden मतलब उसके ऊपर कर्ज का बोझ है। मजबूरी, मजबूरी को हम English में कहते हैं कंपल्सन।
कंपल्सन यानी कि मजबूरी। और इसका एग्जाम्पल है हमारे पास, मैं क्या करूँ या मेरी मजबूरी है। What do I do, it's my compulsion. What do I do, it's my compulsion. मैं क्या करूँ, ये मेरी मजबूरी है। और कीमती, कीमती को हम English में बोलेंगे प्रीसियस। कीमती या फिर अनमोल, प्रीसियस। और इसका एग्जाम्पल है हमारे पास, माँ बाप का आशीर्वाद बहुत कीमती होता है। Parents blessing are very precious. Parents blessing are very precious मतलब माँ बाप का आशीर्वाद बहुत कीमती होता है। नेक्स्ट we have दिखावटी। दिखावटी को हम English में बोलेंगे प्रिटेंशियस। प्रिटेंशियस यानी कि दिखावटी, जो दिखावा करता हो। और इसका एग्जाम्पल है हमारे पास, उसके कारनामे दिखावटी हैं। His exploits are pretentious. His exploits are pretentious मतलब कि उसके कारनामे दिखावटी हैं। और आज का हमारा जो लास्ट वर्ड है वो है अधूरी यानी कि इनकम्प्लीट। अधूरी को हम English में बोलेंगे इनकम्प्लीट मतलब अधूरी। और इसका एक एग्जाम्पल हमारे पास, मैं तुम्हारे बिना अधूरी हूँ। I am incomplete without you. I am incomplete without you. So friend, video पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कल फिर मिलती हूँ इसी तरह के एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, keep watching, keep।